Hello friends, welcome to my channel. आज हम आप लोगों को अपना न्यू home tour कराने वाले हैं। आप इसे टू बी एच के फ्लैट भी कह सकते हैं। बस एक महीने पहले ही हम लोग यहाँ पे शिफ्ट हुए हैं और ये है मेरे घर की एंट्री। जैसे ही हम घर में एंटर करते हैं, ये सामने जो गेट दिख रहा है वो है मेरा बाथरूम। उसके बगल में ही ऊपर ये मीटर लगा हुआ है और नीचे हमने जो वॉल है उस पर एक मिरर लगा रखी है। नीचे छोटी सी ये बेसिन लगी हुई है और मिरर के बगल में ही ये हैंड वॉश, टूथब्रश और टूथपेस्ट बस रखा हुआ है और एक छोटा सा टॉवेल हम लोगों ने लगा रखा है। बस ये हो गई हमारी घर की एंट्री और अंदर से हमारे घर का लुक कुछ इस तरह है। सामने दो कमरे दिख रहे होंगे, ये बाहर फ्रिज और चेयर रखी हुई है और ये है हमारा किचन। डिटेल में अभी हम आपको दिखाएंगे। किचन के बगल का पार्ट पहले हम दिखा देते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे वॉशिंग मशीन रखी हुई है, उसके बगल में इन्वर्टर है। इन्वर्टर के बगल में जो आपको ग्रीन कलर की बॉटल दिख रही है और जग, वो इन्वर्टर का पानी है, इसलिए रखा हुआ है पास में ही कि जब इन्वर्टर में पानी डालना हो तो ढूंढना ना पड़े कि कहाँ है इन्वर्टर का पानी, के हस्बैंड को पूछना ना पड़े। और यहाँ पे ये शू स्टैंड है, ये हम लोगों ने अमेजोन से वार्डरोब बना मंगाई हुई थी जो फोल्डेबल आती है और उसका जो कवर है वो फट गया था। दो थी, एक न्यू मंगाई है कुछ दिन पहले ही, वो तो है ही हमारे पास। ये पुरानी वाली है जिसका कवर फट गया था, तो हम लोगों ने हमने उसे उसका कुछ पार्ट यूज करके ये शू स्टैंड बना दिया है। उसके पीछे जो आपको ब्राउन कलर का दिख रहा होगा वो है कूलर। हमारा जो कूलर अभी काम नहीं है, ठंडी आ गई है, तो हमने उसे कूलर कवर करके रख दिया है, कवर करके रख दिया है। सिलेंडर वहीं पे रखा हुआ है, ध्रुव की साइकिल है, पीछे वो स्टैंड दिख रहा होगा बर्तन वाला, यहाँ पे बॉक्सेस बने हुए हैं किचन में, इसलिए हमने अभी वहाँ रख दिया है। इसे साफ़ करके हम ताड़ पे रख देंगे। और बस डस्टबिन वगैरह रखी हुई है। और ये है हमारा किचन। किचन के बाहर का जो एरिया है वहाँ पे हमने सिर्फ सिर्फ हमने फ्रिज रखी हुई है। उसके बगल में ये चेयर लगी है, वॉल पे ये वॉच है और ये आपको जो टब दिख रहा है ये मेरा बर्तन वाला टब है। यहाँ पे असल में एक्चुअली ऑलरेडी यहाँ पे कील थी, तो जब भी हमारा बर्तन का काम हो जाता है, बर्तन सूख जाते हैं, वॉल पे ही टब ही हम हैंग कर देते हैं और कोई ख़राब भी नहीं लगता, अच्छा लगता है। और ये जो आपको शोपीस दिख रही है वो मेरी नंद ने हमें एनिवर्सरी पे गिफ्ट किया था। ये है फ्रिज मेरा। और ये है बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉर्नर, क्योंकि यहाँ पे बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं। बस जो सबसे ऊपर वाला आपको दिख रहा है वहाँ पे जो हमारी यूज की चीज़ें नहीं है वो रखी हुई हैं। जो सेकंड जो रो बना हुआ है उस पर हम लोगों ने कुछ टूल्स वगैरह रखे हुए हैं, जैसे हथौड़ी है और पेचकस हो गया, प्लास हो गया, उसके अलावा एमरसन रॉड है वहीं पे और प्रेस रखा हुआ है। उसके नीचे वाले पार्ट पे ये सारी चीज़ें हैं डेली यूज की। मेकअप का थोड़ा बहुत सामान है, बहुत ज़्यादा मेकअप करते नहीं है तो हल्का फुल्का रखा है। ध्रुव का भी क्रीम और हस्बैंड का ऑयल वगैरह रखा हुआ है। इसके नीचे वाले भाग में हमने पानी की बॉटल रखी है और ये है बस आलू प्याज लहसुन रखने के लिए ये स्टैंड टाइप का। ये है मेरा किचन और ऊपर की सीलिंग भी हम आपको दिखा देते हैं। ये है सीलिंग, अच्छी लगती है। मेरा घर मतलब हमको जब से हमने यहाँ शिफ्ट किया है ना तो सिंपल सोवर लेकिन बहुत अच्छा लगता है। और ये है हमारा किचन और किचन का जो टूर है हम आपको बाद में कराएंगे पूरा ओपन करके। ये बस आपको हमने एक लुक दे दिया है कि ये है हमारे किचन का लुक। और ये सारे बॉक्सेस वगैरह बने हुए हैं, बस हम इसका टूर नेक्स्ट वाले वीडियो में आपको कराएंगे। फुल kitchen tour आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। इसके बगल में ही ये है हमारा मंदिर। ऊपर मंदिर के ऊपर ही थोड़ी जगह बनी हुई है, वहाँ पे जो हमें यूजुअल मतलब कि ज़रूरत नहीं पड़ती है वो चीज़ें रखी हैं। और ये हमारे पास टेबल था जो पुराने घर में भी था हमारे, तो बस उसी टेबल पे हमने यहाँ पे मंदिर रख दिया है। और बस यहाँ पे हमने अपना मंदिर सेट कर रखा है और उसके ठीक बगल में हमारा ये रूम है। रूम जिस जो है हमारा बेडरूम, यहाँ पे ध्रुव सोया हुआ है। और ये जो आपको बेड दिख रहा है इसकी सीलिंग भी हम आपको पहले दिखा देते हैं, <laughs> बेड दिखाते हैं अभी। सीलिंग की डिज़ाइन भी अच्छी है। और ये है हमारा, बस सामने आपको डोर दिख रहा होगा, वार्डरोब बना हुआ है, वॉच लगी हुई है और एक हमारी आ, मेरे हस्बैंड के साथ पिक है शादी के समय की। ये है हमारा हमारा जो डबल बेड है, ये बहुत ही प्यारा लग प्यारी लगती है इसकी डिज़ाइन। हस्बैंड एक्चुअली मोबाइल पे लेके आए थे तो हमको डिज़ाइन बहुत पसंद आई थी, तो बस यही हमारा डबल बेड है। और इस रूम में भी हमने बहुत ज़्यादा नहीं सामान रखा हुआ है, जो काम की चीज़ें नहीं हैं वो बेड के अंदर हैं, जो जगह बनी होती है, बॉक्सेस बने होते हैं। तो फिर से हम रूम में एंट्री आपको दिखाते हैं। ये है हमारे रूम की एंट्री और ये सामने वॉल पे लगी हुई है हमारी टीवी। और बस यहाँ पे कुछ कपड़े डेली यूज वाले जो हैं वो टंगे हुए हैं। यहाँ पे हमने एक चेयर रखी हुई है और पूरा स्पेस खाली है। और आते हैं ये वार्डरोब, जो वार्डरोब ऊपर वाली है ना उसमें हमने बताया ना कि हमारे पास अलमीरा थी अमेजोन की जो हम लोगों ने मंगा रखी थी, तो बस वही अब उसका कोई काम है नहीं तो फोल्ड करके उसी में रखी हुई है उसके सारे पार्ट्स। और ये है हमारे शादी की पिक। हमारे घर में ना शादी के बाद गंगा पूजैया होती है, गंगा की गंगा जी की पूजा, बस वहीं की ये पिक है, मायके में होती है ये पूजा, तो उस समय की ये पिक है, शादी के एक दो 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 तीन दिन के बाद की ही है। और बस वही थी हमारे पास यहाँ पे, तो हमने वो लगा रखी है। और ये वार्डरोब है जिसमें ये मेरे और मेरे हस्बैंड का वार्डरोब है, इसमें मेरे और मेरे हस्बैंड के सारे कपड़े होते हैं और ज़रूरत की भी जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें होती हैं। बस कागज़ उगज भी इसी में रखे हुए हैं कुछ। और ये है, आपको दिखाते हैं, ये मेरे हस्बैंड ने हमको गिफ्ट किया था, आई थिंक एनिवर्सरी पे ही था, फिफ्थ एनिवर्सरी पे। तो वो है, बहुत प्यारा लगता है। ध्रुव कभी कभी इसके साथ खेलता भी है लेके, तो हमने कहा आपको दिखाते हैं। तो बस ये वार्डरोब है जिसमें हम लोगों के बस डेली यूज के कपड़े रखे हुए हैं और मेरी चूड़ी वगैरह, मतलब मैं यहाँ पे ड्रेसिंग तो है नहीं, तो हमने चूड़ी वगैरह यहाँ रखी हुई है। और मेकअप ज़्यादा करते नहीं हैं तो मेकअप का सामान आपको दिखाई दिया था कि बाहर जो बने हुए हैं, बनी हुई जगह है, बस हमने वहाँ रख दिया है। बस ये है रूम हमारा, बेडरूम। और इसके जो बाहर बालकनी है वो हम आपको दिखाते हैं और बाहर का जो व्यू है वो भी हम आपको दिखाएंगे। जो भी है छोटा सा प्यारा सा हमारा ये घर है। और ये है हमारे हमारी बाहर की बालकनी और ये है हमारे घर का बाहर का व्यू। अच्छा लगता है बालकनी पे भी आ जाओ ना, तो ये मेन रोड पे है हमारा, ये जो हमने न्यू रेंट पे लिया हुआ है घर, तो ये मेन रोड पे है। ये है बाहर की बालकनी और ये सामने का व्यू और ये रोड है। और मेन ना बाहर जो है हरियाली बहुत है। हमारे गेट पे ही चार ये पेड़ लगे हुए हैं, तीन तो अशोक के हैं, अशोक के पेड़ लगे हुए हैं और एक और कोई पेड़ है, उसका नाम तो नहीं मालूम, लेकिन अच्छा लगता है थोड़ा सा हरा भरा सा। ये दूसरे रूम का गेट है जो कि हम अंदर से आपको दिखाएंगे क्योंकि ये अंदर से बंद है। तो फिर से हम लोग चलते हैं रूम में और फिर दिखाते हैं सेकंड वाला रूम। ये है हमारा सेकंड रूम और सेकंड रूम को भी हमने बहुत ही सिंपल रखा है, बहुत ज़्यादा तामझाम आपको मेरे घर में नहीं दिखेगा। बस ये एक लगी हुई है बेड, पिछले जो हम लोग घर पे थे ना तो बस हमारे पास यही थी बेड और एक चौकी थी जो हमने बगल में रहती थी भाभी, उनको दे दी है। और ये ऊपर की सीलिंग आपने देख ली। ये बाहर फिर से बालकनी में हम चले जाएंगे, ये बाहर का बालकनी में जाने के लिए है गेट। और ये ध्रुव के अनुसार, ध्रुव के अकॉर्डिंग हम लोगों ने यहाँ पे बेडशीट लगा रखी है। ध्रुव को ये बेडशीट बहुत पसंद है। और यहाँ पे बस सेंटर टेबल है और एक चेयर लगी हुई है और यहीं पे हम उसको बैठा के पढ़ाते हैं। तो हमने कुछ कॉपी किताब जो डेली यूज वाली हैं वो यहीं पे रखी हुई है, उसकी बुक्स वगैरह। और बस यहाँ पे भी एक वार्डरोब बना हुआ है जिसमें ध्रुव के सारे कपड़े हैं और कुछ, कुछ ज़रूरत की चीज़ें हैं। आ, कुछ सामान हम लोग यहाँ पे भी अपना भी रख देते हैं। ऊपर वाला जो है आपको वार्डरोब दिख रहा है वो खाली है, उसमें कुछ नहीं रखा है अभी। हमने सोचा है कि वो जो बर्तन वाला स्टैंड है ना उसे साफ़ करके हम उसी पे रख देंगे, उसी में रख देंगे क्योंकि वो खाली है।
और ये है हमारा ध्रुव का रूम, ध्रुव सॉरी ये है ध्रुव का हमारे वार्डरोब, जिसमें ध्रुव के सारे कपड़े रखे हुए हैं। इसमें सारे हैं, पार्टी वियर से लेकर ऊनी डेली यूज के सारे रखे हुए हैं। और ये इसके अभी बर्थडे बीता है ना नाइन्थ फेब को, तो इसका जितना भी सामान है सब रखा हुआ है। बर्थडे पे ये गिफ्ट मिला था उसे, मतलब कि कार मिली थी बैटरी वाली, जिसकी बैटरी उसने तोड़ दी है, तो वो भी रखी है सही करवाने के लिए। और हमने यहाँ पे फ़्लिपकार्ट से कुछ सामान मंगाया था, वो भी इसी में रखा है। और कुछ कॉपी किताब, मतलब हर चीज़ ध्रुव की आपको इसी रूम में मिलेगी। और जो नीचे का है, आप नीचे देख लीजिए ध्रुव का भंडारा <laughs> ये ध्रुव का भंडारा है, पूरा का पूरा भंडारा, जो हम इसको ठीक से रखते भी नहीं हैं, क्योंकि रोज़ वो ध्रुव निकालता है इससे पूरा का पूरा बाहर। तो हम भी जब उसको रखना होता है दिन में कम से कम दो बार ये काम तो करना ही होता है। सारे खिलौने बाहर होते हैं, फिर सारे खिलौने हमको अंदर रखने पड़ते हैं। तो बस इसी तरह हम भी उसमें बस डाल देते हैं <laughs> कि बस कि रोज़ तो क्योंकि उसे निकालना ही है, आप कितना रोज़ रोज़ सही करोगे बच्चों का खिलौने। तो बस हमने ये जगह बना दी है ध्रुव की कि बस इसमें खिलौने रहेंगे, ऊपर कपड़े वगैरह रहेंगे। और ये था हमारा प्यारा सा घर। उम्मीद है कि आप लोगों को मैं आप लोगों को ये मेरा प्यारा सा घर पसंद आया होगा। हमने ध्रुव का नीचे वाला आपको दिखाया ना, तुमको याद आया कि इस रूम में नीचे क्या हमने रखा है, आपको नहीं दिखाया था। तो बस यहाँ पे हमारे जो ऊनी कपड़े हैं, गर्म कपड़े हैं, वो रखे हैं। और एक्स्ट्रा ये दो पिलो रखी हुई है। और जो चादर वगैरह होते हैं ना, चादर है, तकिया की खोल है, ये सब वगैरह इस नीचे वाले हमने वार्डरोब में रखी हुई है। तो ये रह गया था तो हमने आपको फिर से दिखा दिया है। तो बस यही था हमारा छोटा सा home tour. आपको मेरा घर कैसा लगा कमेंट ज़रूर करके बताइएगा। वैसे हम ये मेरा रेंटल हाउस है तो हमने ज़्यादा तामझाम नहीं तो नहीं रखा है इसमें, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ चेंजेस की ज़रूरत है तो आप ज़रूर बताइएगा, सजेस्ट ज़रूर करिएगा। और हम अगर आपकी सजेशन बहुत अच्छी लगी तो हम इसे कुछ चेंज करने की भी कोशिश करेंगे। धन्यवाद, मिलते हैं।